नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं 22 नवंबर का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। 22 नवंबर 2021 दिन सोमवार, मार्गशीर्ष मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, तृतीया तिथि रहेगी रात को दस बजकर छब्बीस मिनट तक, फिर चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र होगा सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट तक, फिर आर्द्रा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मिथुन राशि में है, भगवान सूर्य वृश्चिक राशि में विराजमान है। अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक और राहु काल का समय होगा सुबह आठ बजकर नौ मिनट से सुबह नौ बजकर अट्ठाईस मिनट तक। दिशा शूल होगा आपके लिए पूर्व दिशा, यानी पूर्व दिशा की लंबी दूरी की यात्रा ना करें, लेकिन अगर डे टू डे वर्क के लिए पूर्व दिशा की ओर जाते हैं तो जा सकते हैं। चलिए बात करते हैं सबसे पहले मेष राशि की, और आप लोगों के सवाल भी लेंगे। तो जो लोग अपने सवाल भेज रहे हैं उसमें बर्थ डिटेल के साथ क्वेश्चन जरूर लिखिएगा ताकि आपकी कुंडली बनाकर जवाब दिए जा सकें। साथ ही आज किसी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा भी करेंगे और आज का उपाय भी बताएंगे। सबसे पहले बात मेष राशि की करते हैं। आपको कार्यों में सफलता मिलेगी, आपका उत्साह बढ़ेगा, करियर को आगे बढ़ाने के फैसले करने होंगे। सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने का समय है। शुभ रंग है आपके लिए केसरिया। उपाय, भगवान शिव का जल और दूध से अभिषेक करें। वृष राशि, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ होगा। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करें, आपका मान सम्मान बढ़ेगा। शुभ रंग है आपके लिए सफेद। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मिथुन राशि, रुके हुए काम पूरे होंगे, धन लाभ होगा। विनम्र व्यवहार रखने से आपको ज़्यादा फायदा होगा। उधार लेन देन से बचना होगा। शुभ रंग है आपके लिए सिल्वर कलर। उपाय, गाय को हरा चारा खिलाएं। कर्क राशि, धन लाभ के अवसर मिलेंगे, सेहत को लेकर चिंता रहेगी। अपनी योजनाओं को लागू करने का समय है। ये समय काम को आगे बढ़ाने का है। इस शुभ समय का आपको लाभ उठाना चाहिए। शुभ रंग है आपके लिए क्रीम। उपाय, भगवान शिव की आरती करके दिन की शुरुआत करें तो आपको लाभ होगा। अब वक्त हो चला है आपका सवाल लेने का। बहुत सारे लोगों के सवाल आ रहे हैं। जो लोग कंप्लीट बर्थ डिटेल लिखते हैं, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय, हम उन्हीं के सवाल ले पाते हैं। जो लोग सिर्फ बर्थ की डेट लिख देते हैं उनकी कुंडली बनाना संभव नहीं है। सवाल जिनका ले रहे हैं, इनकी कुंडली बन के तैयार है। इनका नाम है कमलेश कुमार वर्मा, इनकी डेट ऑफ बर्थ है 12 मार्च 1986। जन्म का समय है सुबह 8 बजे और जन्म स्थान इनका गोरखपुर उत्तर प्रदेश का है। कमलेश कुमार वर्मा जी का सवाल ये है कि ये एक बिजनेस कर रहे हैं, उस बिजनेस में ग्रोथ नहीं हो रही, बिजनेस इनका आगे नहीं बढ़ रहा है, तो वो कब तक बिजनेस ग्रो करेगा? देखिए, आपने जो डिटेल बताई है 12 मार्च 1986 सुबह 8 बजे गोरखपुर, उस आधार पर कुंडली आपकी बन गई है। आपकी मेष लग्न की कुंडली है और मीन राशि है। आपका जन्म उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी शुक्र की महादशा चल रही है जो जुलाई 2012 से शुरू हुई है और जुलाई 2032 तक चलेगी, और राहु की अंतर्दशा सितंबर 2019 से सितंबर 2022 तक चलेगी। बिजनेस आपका ग्रो करेगा, धैर्य रखिए। सितंबर 2022 के बाद जब शुक्र की महादशा में बृहस्पति की अंतर्दशा शुरू होगी, आपका बिजनेस भी ग्रो करना शुरू हो जाएगा और सितंबर 2022 से मई 2025 के बीच में आपको बिजनेस में अच्छा फ़ायदा होगा। अभी धैर्य से अपना काम करते रहिए, योजना बनाते रहिए कि आगे आप कैसे अवसर का अच्छा लाभ उठाएंगे। उपाय क्या करना चाहिए? आपके भाग्य का स्वामी बृहस्पति है। बृहस्पति का रत्न पुखराज, सवा सात रत्ती का पुखराज बृहस्पतिवार के दिन इंडेक्स फिंगर में धारण करें तो आपके लिए शुभ रहेगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों को मेहनत का अच्छा फल मिलेगा, आपके काम की सराहना होगी, नौकरी में उन्नति का योग है, करीबी लोगों से मतभेद हो सकता है, क्रोध से बचना होगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का लाल। उपाय ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। कन्या राशि, धन लाभ के अवसर मिलेंगे, विदेश यात्रा का योग है, नए लोगों से मीटिंग होगी, किसी की आलोचना ना करें। शुभ रंग है आपके लिए सफेद। उपाय किसी गरीब को फल का दान करें। तुला राशि, परिवार में सुख शांति बढ़ेगी, ऑफिस में काम को लेकर व्यस्त रहेंगे, कोई काम जल्दबाजी में करने से बचें, अपने व्यवहार में विनम्रता रखें। शुभ रंग है आपके लिए गुलाबी। उपाय दुर्गा जी की आरती करें।
वृश्चिक राशि, धन निवेश से लाभ होगा, रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे, पैसे से जुड़ा कोई फैसला सोच समझकर करना होगा, अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का लाल। उपाय, शिव जी को पीला चंदन लगाएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब वक्त हो चला है आपका सवाल लेने का। सवाल जिनका ले रहे हैं उनका नाम है मीनाक्षी सिंह। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 4 नवंबर 1996। जन्म का समय है रात को दस बजकर पंद्रह मिनट और जन्म स्थान इनका लखनऊ का है। इनका सवाल ये है कि ये एक प्राइवेट कंपनी में काम करती हैं, इनको प्रमोशन कब मिलेगा? देखिए मीनाक्षी जी, जो आपने डिटेल बताई है उस आधार पे आपकी कुंडली बन गई। 4 नवंबर 1996 रात को दस बजकर पंद्रह मिनट, लखनऊ, उत्तर प्रदेश। आपकी कर्क लग्न की कुंडली है और आपकी सिंह राशि है। मघा नक्षत्र के द्वितीय चरण का आपका जन्म है। इस समय आपकी शुक्र की महादशा चल रही है जो दिसंबर 2001 से शुरू हुई है और दिसंबर 2021 तक चलेगी, और केतु की अंतर्दशा अक्टूबर 2020 से दिसंबर 2021 तक चलेगी। फिर आपकी सूर्य की महादशा शुरू हो जाएगी दिसंबर 2021 से और आपकी जॉब में उन्नति के योग भी बनने लगेंगे। तो आपकी कुंडली के हिसाब से फरवरी 2022 से लेकर के नवंबर 2022 के बीच में करियर में उन्नति के योग दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें आपको प्रमोशन मिलेगा, ग्रोथ होगी, या आप किसी दूसरी जगह जॉब ज्वाइन करके तरक्की प्राप्त करेंगे। तो ये जो समय है फरवरी 2022 के बाद का, ये आपके लिए बहुत शुभ है। उपाय क्या करना चाहिए? देखिए, आपकी कुंडली में लग्न का स्वामी चंद्रमा सिंह राशि में बैठा हुआ है 3 डिग्री का। मन अच्छा रहे, आप सही तरीके से काम कर सकें, इसके लिए एक सवा सात रत्ती का मोती आप सोमवार के दिन चांदी की अंगूठी में सबसे छोटी उंगली में धारण कर लें और प्रतिदिन भगवान शिव को जल अर्पित करिए।
चंद्रमा ठीक रहेगा, मन ठीक रहेगा और आपकी पर्सनालिटी में और निखार आएगा, आपकी तरक्की होगी। चलिए बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए कैसा रहेगा आने वाला समय? आपका काम में मन लगेगा, ऑफिस में सहयोगियों से मदद मिलेगी, संतान की सेहत को लेकर चिंता रहेगी, यात्रा से लाभ होगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का पीला। उपाय, भगवान शिव की आरती करें। मकर राशि, धन की प्राप्ति होगी, पुरानी योजनाओं पर फिर से काम शुरू होगा, अपनी सोच को पॉजिटिव रखकर फैसला करना होगा, परिवार से आपको सहयोग मिलेगा। शुभ रंग है आपके लिए केसरिया। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कुंभ राशि, नई नौकरी का ऑफर मिलेगा, परिवार के सहयोग से काम बनेंगे, नकारात्मक सोच से बचना होगा, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। शुभ रंग है आपके लिए सफेद। उपाय, भगवान कृष्ण की आरती करें। मीन राशि, लंबी दूरी की यात्रा का योग है, आपके खर्चे बढ़ेंगे, मित्रों की सलाह से फैसले करें, लाभ होगा। अपने आत्मविश्वास को और बढ़ाना होगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्दी जैसा रंग। उपाय, भगवान शिव को पीले पुष्प और अक्षत अर्पित करें। आज हम बात करेंगे अमावस्या तिथि का क्या महत्व है और कैसे आप इस तिथि का लाभ उठा सकते हैं। अमावस्या कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि मानी जाती है। अमावस्या को आकाश में चंद्रमा दिखाई नहीं देता है और रात्रि में गहन अंधकार छाया रहता है। इस दिन का ज्योतिष में और तंत्र शास्त्र में बड़ा महत्व है। तंत्र शास्त्र के अनुसार अमावस्या तिथि पर जो उपाय किए जाते हैं वो बहुत प्रभावशाली होते हैं और उनका फल बहुत शीघ्र ही प्राप्त होता है। पितृदोष हो या किसी भी प्रकार के ग्रह की अशुभता हो, उसको दूर करने के लिए अमावस्या तिथि को उपाय किए जाते हैं। आर्थिक स्थिति और परिवार की परेशानियों को दूर करने के लिए भी अमावस्या तिथि को प्रयास किए जाते हैं और वो बहुत सफल होते हैं। तो हमें क्या उपाय करना चाहिए जिससे हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाए, परिवार की समस्याएं दूर हो जाएं और तरक्की मिले? सरल सरल उपाय बता रहे हैं, ये आपको हर अमावस्या को करने हैं। क्या करना है आपको? हर अमावस्या को घर के कोने कोने की, यानी पूरे घर की अच्छी तरीके से सफाई करिए। सभी प्रकार के कबाड़, कचरा सब कुछ घर से बाहर निकाल दीजिए और सुबह शाम घर के मंदिर में दीपक जलाइए और तुलसी का पौधा अवश्य अपने घर में रखिए और तुलसी के पास दीपक अवश्य जलाइए। इससे आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, दरिद्रता दूर होगी, गरीबी दूर होगी।
धन लाभ के लिए क्या करें? धन लाभ के लिए अमावस्या के दिन पीली त्रिकोण आकृति की पताका भगवान विष्णु के मंदिर में ऊंचाई के स्थान पर, जहां ऊपर मंदिर के ऊपर जहां झंडा लगाया जाता है ना, उस ऊंचाई के स्थान पर लगाना चाहिए। ये पताका जैसे जैसे ये त्रिकोण पताका जो आकृति की पताका जैसे लहराएगी ना, उसी तरीके से आपका भाग्य भी चमकेगा। इसलिए थोड़ा ऊंचाई पे लगाइएगा कि हवा लगे और पताका लहराए। पितरों की शांति और बाधाओं से मुक्ति के लिए अमावस्या के दिन क्या करें? देखिए, पितरों को खीर का भोग लगाना चाहिए। खीर खीर पितरों को पसंद होती है, इसलिए प्रत्येक माह की अमावस्या तिथि को खीर बनाकर खीर पीपल के नीचे रखें, ब्राह्मण को भोजन कराएं और जो है गाय को और कौवे को भी अवश्य खिलाइए। इससे क्या होगा, पुण्य की प्राप्ति होगी। अगर पितृदोष है तो उससे जो है शांति मिलेगी और आपके जीवन में यदि किसी भी तरह की बाधा आ रही है तो वो बाधाएं भी दूर होंगी। तो ये उपाय आप कर सकते हैं, इससे पितृदेव प्रसन्न होते हैं। अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ के नीचे कड़वे तेल का दीपक जलाना चाहिए, इससे भी पितृदेव प्रसन्न होते हैं। अमावस्या के दिन काले कुत्ते को कड़वे तेल लगा करके बढ़िया से रोटी बनाइए और खिलाइए, उससे क्या है, दुश्मन शांत होते हैं और यदि जीवन में कोई अचानक परेशानियां आ रही हैं तो वो भी दूर होती हैं। अमावस्या के दिन शनिदेव पर नीला पुष्प चढ़ाया जाए तो उससे भी शनिदेव का प्रकोप शांत होता है। अमावस्या के दिन गाय के माफ़ करिएगा, अमावस्या के दिन आप आटे की छोटी-छोटी गोलियां बना लें और मछलियों को खिलाएं तो इससे धन लाभ होता है, धन आपके घर में बढ़ता है। अब वक्त हो गया है आज के उपाय का। प्रेम में सफलता पाने के लिए क्या उपाय करना चाहिए? देखिए, प्रेम में सफलता पाने के लिए सफ़ेद वस्त्र धारण करिए और किसी धार्मिक स्थान में लाल गुलाब और चमेली का इत्र शुक्रवार के दिन अर्पित करिए तो आपको लाभ होगा। आपके तारे में आज बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।